नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। आज है चौबीस तारीख और आज जो सीरीज अपने न्यूज़ पे व्यूज़ करेंगे तो रसिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर स्थिति बन चुकी है, पूरा वॉर जो चल रहा है, तो देखिए जो वॉर होना तो वो तो हो चुका है, ठीक है ना। अब वॉर से इजाज़त यानी वॉर को ख़त्म करने के लिए अब समझौते होंगे, क्योंकि रसिया को जो करना था वो हो चुका है। अब चाहे नेटो की बात हो, चाहे वर्ल्ड वॉर की, वर्ल्ड वॉर तो होगा नहीं, दो देशों के बीच में हो रहा है, तो यूक्रेन और रशिया के बीच में अब समझौता होगा, समझौते में बात बैठेगी। अब धीरे धीरे जो आज होना था ना वो हो चुका है। देखिए अभी अपडेट आई है रसिया की तरफ से कि रसिया बोल रहा है उन्होंने चौहत्तर मिलिट्री फैकल्टी यूक्रेन की डिस्ट्रॉय कर दी है। और आज हमारे पीएम मोदी हैं वो पुतिन से बात भी करेंगे शायद ना, नाइट में आज, तो ये भी एक अपडेट है। देखिए अब समझौते के लिए सारे देश आगे आ रहे हैं, यानी कि पहले तो बातचीत चल रही थी कि वॉर होगा नहीं होगा, बट you Russia ने यूक्रेन पर वॉर कर दिया। अब तो एक क्लियर आउट हो गया, वॉर हो चुका है। जो आज निफ्टी में हड़कंप मच गया, मार्केट के अंदर कोई क्राइसिस नहीं आई है, ये डिप एंड बाई का ऑप्शन होते हैं। अब है धीरे धीरे मार्केट रिकवर करना स्टार्ट करिए, क्योंकि अब बातचीत पे धीरे धीरे पूरा पूरा विश्व अब धीरे धीरे यूक्रेन और रशिया के बीच में समझौते के लिए सारे देश खुल के आने का तैयार अब आगे आएंगे। तो उससे क्या होगा कि धीरे धीरे स्थिति संभलेगी, तो जब स्थिति संभलेगी तो हम बाजार के अंदर फिर से रिकवरी लौटने की संभावना रहती है। और जब जब इस तरह के क्राइसिस हुए हैं, जब जब मार्केट रिकवर करने में दो से तीन महीने लगे हैं। बट क्या होता है, इस समय हमें अच्छे शेयरों के अंदर बाय करना होता है। टिप एंड बाय का फॉर्मेशन यूज करके चलिए, डेफिनेटली आप अपने कैपिटल को ग्रो कर पाएंगे। तो पूरी बात को अभी स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए हम भी और अदर चैनलिस्ट और अदर जर्नलिस्ट और अदर यूट्यूबर जो भी मार्केट के अंदर आपको अपडेट देते हैं वो सब यही बोल रहे हैं, डिप एंड बाय का ऑप्शन फॉलो करिए और घबराइए मत, पैनिक मत होइए। देखिए ऐसा कुछ नहीं हुआ, हिंदुस्तान आज भी अपना, इंडिया आज भी अपना स्टैंड लेके खड़ा हुआ है। इंडिया के अंदर कोई क्राइसिस नहीं है। जब जब ये क्राइसिस हुआ है उससे रिकवर अब धीरे धीरे कल के दिन शायद छोटी मोटी छोटी मोटी गिरावट देखने को मिलेगी, बट रिकवरी के अब अनुमान देखने को मिलेंगे। कल शायद कुछ अच्छे अनाउंसमेंट देखने को मिल जाए तो रिकवरी धीरे धीरे मिलना स्टार्ट हो जाएगी। और देखिए आज रिकवर होने लगा था बाजार, बट आज मंथ क्लोजिंग थी, ठीक है ना, एक्सपायरी का डेट था, तो इस ऑप्शन एक्सपायरी तो आज इस वजह से और क्लोजिंग के टाइम पर और गिरावट देखने को मिली। अब चलिए सम, समझते हैं इसके अंदर। देखिए ये तो रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर तो स्थिति पूरा वॉर चल ही रहा है। अब धीरे धीरे इसमें धीरे धीरे इसमें अपडेशन होने स्टार्ट करेंगे, धीरे धीरे इसमें समझौता आने स्टार्ट होंगे। तो धीरे धीरे इस चीज़ों के अंदर देखिए समझौते के लिए दोनों क्योंकि यूक्रेन पूरी पूरी तैयारी कर समझौते के लिए तो पूरा तैयार हो चुका है। यूक्रेन चाहता है कि वो समझौता करना चाहता है, बट रशिया क्या चाहता है, रशिया चाहता है कि अमेरिका को डाउनफॉल करना चाहता है, अमेरिका को एक चुनौती देने के तैयार में। जब तक अमेरिका डाउनफॉल नहीं होगा, वहाँ के प्रेसिडेंट जब तक डाउनफॉल नहीं होंगे, जब तक शायद ये वॉर की स्थिति नहीं बने, वॉर की स्थिति कम नहीं होगी। बट अब धीरे धीरे समझौते बात आना स्टार्ट हो गई है और धीरे धीरे इसमें स्थिति बदलाव देखने को मिलेगा। कल से आपको बदलाव देखने को मिलेगा। अब चलिए चलते हैं और क्या फैक्टर रहने वाले हैं, यहाँ से कौन से शहरों के अंदर गिरावट के बाद तेजी देखने को जल्दी मिलेगी, उन सब के बारे में हम बात करते हैं। तो ये स्थिति बन चुकी है। अब चले क्राइसिस के ऊपर, कब कब क्राइसिस हुई है हिंदुस्तान में। मेनली दो क्राइसिस, तीन क्राइसिस हुई है। एक तो कोविड नाइन्टीन की हुई है और दो हज़ार दो हज़ार आठ के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस हुई थी वो हो गई, और हर्षद मेहता स्कैम हुआ था। ये तीन क्राइसिस हिंदुस्तान के अंदर बहुत अप ट्रेंडिंग रही है, ठीक है ना। अब देखिए कैसा रहा बाजार। देखिए जब 2020 के अंदर जो कोविड नाइन्टीन की स्कैम, कोविड नाइन्टीन की क्राइसिस हुई थी, उसमें साढ़े तेरह परसेंट मार्केट गिरा था, ठीक है। और जब हर्षद मेहता का स्कैम हुआ था उसमें साढ़े बारह, twelve point seventy seven percent market में क्राइसिस हुआ था। जब यूएस फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था 2008 के अंदर, जब दस साढ़े यानी कि दस पॉइंट नाइन्टी फाइव परसेंट गिरा था बाजार हिंदुस्तान का, अपना निफ्टी और सेंसेक्स मिला के, ठीक है ना। अब इसके अंदर देखिए जनवरी 2000 यूएस फाइनेंशियल क्राइसिस जो हुआ था उसमें सेवन पॉइंट फोर्टी परसेंट गिरा था बाजार। तो सेम आज ही वही हुआ है, आप देख सकते हैं जो आज इतने ही पॉइंट्स गिरे थे 800 कुछ के आसपास, आप देख सकते हैं आज सिक्स पॉइंट सेवेंटी सिक्स परसेंट गिरा है। यानी कि आप देख सकते हैं कि मोटा मोटा सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा अभी जो क्राइसिस देखने को मिली है वो हमें मिली है पेंडेमिक के टाइम पे। सेकेंडली क्राइसिस मिली थी हमारे हमारे को हर्षद मेहता स्कैम के अंदर, और थर्ड क्राइसिस जो हमें मिली थी जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुई थी 2008 के अंदर। तो सेम कंडीशन 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के बन चुकी है, बट यहाँ से धीरे धीरे अब रिकवर करेगा बाजार। दो से तीन महीने रिकवर करने में लग जाते हैं, क्योंकि जब गिरता तो तेजी से गिरता, बस जब रिकवर होता तो धीरे धीरे स्लो मूविंग के साथ रिकवर होता है। अब और क्या न्यूज़ है, अब देखिए इस न्यूज़ का बेनिफिट कहाँ मिलने वाला है आपको। इस न्यूज़ का बेनिफिट मिलने वाला है आपको एल्युमिनियम शेयरों के अंदर, ठीक है। अब देखिए क्या होने वाला है, देखिए aluminium rocket rocket to record high on fear और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रसिया सप्लाईज। तो रसिया की जब सप्लाईज कम खत्म होएगी तो जब प्राइस होंगे एल्युमिनियम के वो हाइस हो जाएंगे, यानी अभी भी लाइफ टाइम हाई पे जा चुके हैं एल्युमिनियम के प्राइस, और, और भी सप्लाई, क्योंकि देखिए एल्युमिनियम क्या है, जो रसिया है, Russia is a major factor gas use to electronic, और साथ ही साथ Russia, Russia is Russia is a one one of the largest aluminium producer and much of material. तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर करता है एल्युमिनियम का। अब देखिए वहाँ तो वॉर की स्थिति तो क्राइसिस हुआ तो चेन सप्लाई स्टॉप हो जाएगी, तो अब किससे क्या होगा, अदर देशों के अंदर जो एल्युमिनियम का सप्लाई करता है, एल्युमिनियम का जनरेशन करता है, उनके सप्लाई और एल्युमिनियम के रेट हाई होंगे। अब इससे क्या होने वाला है, जो एल्युमिनियम के अंदर जो शेयर है उनके अंदर तेजी देखने को मिलेगी। अब चलिए चलते हैं आज के दिन कैसा रहा बाजार उसके अंदर बात करते हैं। तो देखिए आज के दिन देखिए निफ्टी मेटल की बात करें, निफ्टी मेटल ओनली आपको टू साढ़े पाँच परसेंट गिरा आज के दिन में निफ्टी मेटल। आप देख सकते हैं five point twenty six percent Nifty metal आज के दिन गिरा है। पाँच दिन के अंदर अभी तक मोटा मोटा नौ परसेंट गिर चुका है निफ्टी मेटल। वन मंथ के अंदर ओनली साढ़े तीन परसेंट गिरा है। सिक्स मंथ के अंदर two point ninety three percent Nifty metal गिरा है। अब देखिए हम निफ्टी मेटल के इंडेक्स पे आ गए तो हिंडालको के अंदर देखिए आज क्लोज हुआ only zero point twenty five percent गिरावट के साथ आज हिंडालको बंद हुआ है, यानी हिंडालको ने आज तेजी भी दिखाई थी। अब धीरे धीरे देखिए हिंडालको हो गया, वेदांता हो गया, ठीक है ना, नेशनल एल्यूमिनियम हो, कोल इंडिया हो गया, इन शेयरों के अंदर धीरे धीरे आपको रिकवरी देखने को मिलेगी। क्योंकि देखिए जब एल्यूमिनियम के प्राइस हाई होंगे तो life time high max high चल रहा है इस टाइम पे एल्यूमिनियम, तो इनके इनके शेयरों के अंदर मेटल मेटल निफ्टी के अंदर तेजी देखने को फिर से मिलेगी और इन शेयरों के अंदर अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिलेगी। क्योंकि जैसे जैसे एल्यूमिनियम के प्राइस हाई होंगे तो इनको अल्टीमेटली बेनिफिट मिलेगा। और रसिया की जब तक चेन सप्लाई ठप हो रखी है यूक्रेन और रसिया के बीच में, तो बेसिकली हमारे को और अदर जो कंट्री एल्यूमिनियम के अंदर वर्क कर रही है उनको डेफिनेटली बेनिफिट प्रॉफिट मिलने वाला है। ये तो हमने बात कर ली किन किन शेयरों के एल्यूमिनियम के अंदर हिंडाल्को है, वेदांता हो गया, नेशनल एल्यूमिनियम हो गया, कोल इंडिया हो गया, हिंदुस्तान जिंक हो गया, इस तरह के वेल्सपन कोल हो गया, टाटा स्टील हो गया, इस तरह के नो के अंदर तेजी देखने को मिलेगी आने वाले टाइम पे। और निफ्टी मेटल ही तेजी दिखाएगा आने वाले टाइम पे। अगर कल कल निफ्टी रिकवर करता तो उसमें सबसे बड़ा पार्टिसिपेशन होगा निफ्टी मेटल का। अब निफ्टी के ऊपर बात कर लेते हम, ठीक है। अब देखिए मैंने मंथली चार्ट ओपन कर रखा निफ्टी का, तो निफ्टी के अंदर देखिए एक क्राइसिस हुआ था 2020 के अंदर, ये क्राइसिस भी एक कैंडल एक ही दिन में हुई थी, उसके बाद से धीरे धीरे अप ट्रेंडिंग हुई, धीरे धीरे से रिकवरी का आना स्टार्ट हो गई थी। तो ऐसी ही क्राइसिस के ऊपर देख सकते हैं आप, ऐसी ही कैंडल आज जो बनी है क्राइसिस की, उसके बाद कल का अनुमान लगाया जा रहा है कि कल से छोटी छोटी रिकवरी आना स्टार्ट हो जाएगी और निफ्टी धीरे धीरे अप ट्रेंडिंग की तरफ आएगा। और देख सकते हैं आप 2008 की क्राइसिस सेम क्राइसिस आ चुकी है 2001 अक्टूबर 2008 के अंदर, फिर धीरे धीरे यानी कि आज जो बड़ी कैंडल बननी चाहिए चार्ट वो बन चुकी है, उसके बाद सब धीरे धीरे रिकवर होना स्टार्ट करेगा बाजार और धीरे धीरे तेजी की तरफ अप ट्रेंडिंग करेगा। तो आपको क्या करना है, देखिए मैंने आपको बता दिया वॉर की स्थिति बता दी, क्राइसिस बता दी है और निफ्टी आगे कैसा चलने वाला है, ये सब चीज़ आपको बता दी। बट एक चीज़ समझिए आप, वॉर दो देशों के बीच में हो रहा, वर्ल्ड वॉर नहीं हो रहा सेकेंडली, ठीक है। इंडिया अपना अपना वर्किंग पे लगा हुआ है, हिंदुस्तान के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, जो जो खराब होता वो हो चुका है। अब धीरे धीरे रिकवर की तरफ हम लोग बढ़ेंगे और हर देश अब उनका समझौता होगा धीरे धीरे, रसिया और यूक्रेन के बीच समझौता होगा, अच्छी न्यूज़ आएंगी, ठीक है। बैड न्यूज़ आनी थी, जितना गिरना था वो गिर चुका है और अभी भी एक सपोर्ट लगी हुई है। अगर कल के दिन ये सपोर्ट होल्ड कर जाता है सोलह हज़ार एक सौ छियानवे पे, सोलह हज़ार एक सौ छियानवे का लेवल होल्ड कर जाता है, तो इसमें वापस से अप ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा। वापस से निफ्टी सोलह हज़ार एक सौ छियानवे का लेवल होल्ड कर जाता है तो इसमें वापस तेजी देखने को मिलेगी, निफ्टी के अंदर वापस ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिलेगा। सोलह हज़ार एक सौ छियानवे पे एक अच्छी खासी सपोर्ट लगी है, वहाँ से आपको ट्रेंड वापस देखने को मिल सकता है।
अगर गिरता है तो फिर इसके अंदर पंद्रह हज़ार तक के लेवल देखने को जल्दी मिलेंगे, साढ़े पंद्रह हज़ार के लेवल आपको जल्दी देखने को मिल सकता है। बट मेरा मानना है कि सोलह हज़ार एक सौ छियानवे का लेवल निफ्टी डेफिनेटली होल्ड करेगा और यहाँ से ट्रेंड वापस देखने को मिलेगा। तो ये खराब तो जो होना था वो हो चुका है, आज वॉर होना था वो हो चुका है, जितना एक आज और कल में जितना हो सके हो सके। बाकी अब समझौते के ऊपर सारे देश आएंगे, समझौता करेगा रशिया और यूक्रेन के बीच में समझौता डेफिनेटली होगा। अब धीरे धीरे पॉजिटिव न्यूज़ आना स्टार्ट होंगे, धीरे धीरे बाजार रिकवर होना स्टार्ट होगा। दो से तीन महीने के अंदर रिकवरी होना स्टार्ट होगी। अगर आपके पास कोई भी शेयर अच्छे खासे लॉस में जा चुके तो आप बिल्कुल भी पैनिक होकर मत बेचिए। रिकवर करेगा तो कोई कोई शेयर आपको एक दस से पंद्रह दिन में रिकवर करेगा, कोई कोई एक महीने के अंदर रिकवर करेगा, मगर रिकवर सारे शेयर हो जाएंगे और डेफिनेटली आपका पोर्टफोलियो रेड से ग्रीन भी हो जाएगा। तो पैसे साथ बने रहिए, तेजी के इस गिरावट के अंदर पार्टिसिपेट बिल्कुल मत करिए। आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर शेयरों को होल्ड करिए और डिप एंड बाय का ऑप्शन यूज़ करिए। गिरावट के अंदर बाय करिए अच्छे शेयरों के अंदर, देखेंगे आप वो अच्छे शेयर आपको अच्छे खासे प्रॉफिट दिखाते हैं कि जैसे बाजार अपने रिकवरी मोड पे आना स्टार्ट होगा। तो आपको क्या करना, पेशेंस साथ बने रहिए, पैनिक मत होइए, घबराइए मत। शेयरों के अंदर अगर प्रॉफिट में तो बने रहिए, लॉस में तो, तो भी बने रहिए। बेचने की जल्दबाजी बिल्कुल मत करिए। पैनिक हमारे हिंदुस्तान के अंदर नहीं है, वर्ल्ड वॉर के क्राइसिस जो होना था वो हो चुका है। अब यहाँ से धीरे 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 पॉजिटिव न्यूज़ आना स्टार्ट होंगे, धीरे धीरे बाजार रिकवर करना स्टार्ट करेगा। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.